Hello friends, welcome in my youtube channel radiology technical. Radiology technical channel में आज का हमारा टॉपिक है barium swallow. Barium swallow कैसे किया जाता है आज हम इस video में जानेंगे। अगर फ्रेंड्स अभी तक आपने मेरा चैनल radiology technical सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले सब्सक्राइब करें व इसके बेल आइकन पर क्लिक करें, जिससे आने वाले मेरे नेक्स्ट video का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। अगर फ्रेंड्स आपको हमारा video अच्छा लगे तो शेयर ज़रूर करें वह कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। तो आइए जानते हैं barium swallow के बारे में।
Barium swallow में अपर गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक्ट की स्टडी की जाती है। Barium swallow में फेरेंक्स, इसोफेगस व प्रॉक्सिमल स्टोमक को डायग्नोस किया जाता है। Barium swallow में barium सल्फेट कॉन्ट्रास्ट मीडिया का यूज किया जाता है। गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक्ट की एनाटॉमी आप पिछली video में जाकर जान सकते हैं। इस video के डिस्क्रिप्शन में पिछले video के लिंक पर जाकर आप गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक्ट की एनाटॉमी जान सकते हैं। इंडिकेशंस मतलब barium swallow को किस किस कंडीशन में करवाना चाहिए। फर्स्ट है डिस्पेजिया, मतलब खाने पीने के निगलने में कोई कठिनाई होने पर। सेकंड है एब्डोमिनल पेन होने पर, मतलब पेट दर्द होने पर। थर्ड है हाइटस हर्निया होने पर। फोर्थ है इसोफेजियल कार्सिनोमा, मतलब कैंसर होने पर। फिफ्थ है ब्लड की वॉमिटिंग होने पर। सिक्स्थ है बहुत ज़्यादा वेट लॉस होने पर। सेवन्थ है इसोफेगस में अल्सर या पॉलिप्स होने पर, अल्सर मतलब छाले या घाव होने पर। एट्थ है गैस्ट्रो इसोफेजियल रिफ्लेक्स डिजीज, मतलब स्टोमक से भोजन वापस इसोफेगस में आने पर। अब बात करते हैं Contraindications की, मतलब barium swallow को किस किस कंडीशन में नहीं करवाना चाहिए। फर्स्ट है सस्पेक्टेड प्रेगनेंसी होने पर। सेकंड है रिसेंट गैस्ट्रिक व इसोफेजियल सर्जरी होने पर। थर्ड है ट्रैकियो इसोफेजियल फिस्टुला होने पर। फोर्थ है इसोफेगस में सस्पेक्टेड लीकेज होने पर, मतलब कॉन्ट्रास्ट मीडिया मीडियास्टिनम, प्लूरल व पेरिटोनियल कैविटी में जाने की संभावना होने पर barium swallow नहीं करवाना चाहिए। फिफ्थ है कंप्लीट बोवेल ऑब्स्ट्रक्शन, मतलब बोवेल में कंप्लीट रुकावट होने पर। सिक्स है इसोफेजियल परफोरेशन होने पर। Barium swallow करने के लिए किन किन Equipment की ज़रूरत होती है? फर्स्ट है फ्लोरोस्कोपी यूनिट के साथ में image intensifier, tilting table, high speed cassette, barium sulphate contrast media, guest produce agent. यह डबल कॉन्ट्रास्ट स्टडी में यूज आता है। Advantage of barium sulphate, barium की म्यूकोसा पर अच्छी कोटिंग बनती है। बेरियम का हाई एटॉमिक नंबर 56 होता है। यह रेडियो ओपेक व इनसोल्यूबल मटेरियल होता है। बेरियम हाई डेंसिटी मतलब घनत्व व लो विस्कोसिटी होती है। यह एक्सरे में पॉजिटिव कॉन्ट्रास्ट मीडिया प्रोवाइड करता है।
अब बात करते हैं barium swallow के लिए पेशेंट को कैसे तैयार किया जाता है। फर्स्ट है, पेशेंट को पूरे प्रोसीजर के बारे में विस्तार से बता देना चाहिए। सेकंड है, प्रोसीजर के दो घंटे पहले खाना व पीना नहीं करना चाहिए, यह बात पेशेंट को बता देनी चाहिए। थर्ड है, पेशेंट के कपड़ों को रिमूव करवाकर हॉस्पिटल गाउन पहनाना चाहिए। Barium swallow करने से पहले पेशेंट से कंसेंट परमिशन फॉर्म भरवाना चाहिए। अब बात करते हैं barium swallow के प्रोसीजर के बारे में। Barium swallow में दो स्टडी होती है। फर्स्ट है सिंगल कॉन्ट्रास्ट स्टडी। इसमें इसोफेगस के स्ट्रक्चर की आउटलाइन, ल्यूमेन व लार्ज अबनॉर्मलिटी देखी जाती है। सेकंड है डबल कॉन्ट्रास्ट स्टडी। यह म्यूकोसल की डिटेल देखने के लिए करते हैं। सिंगल कॉन्ट्रास्ट स्टडी के लिए पेशेंट को इरेक्ट मतलब खड़ा या अपराइट पोजीशन लगानी चाहिए। फिर पेशेंट के माउथ में 15 से 20 ml barium sulphate से माउथ फुल करवाना चाहिए। वह पेशेंट को बता देना चाहिए कि उसे बेरियम को रोके रखना है। फिर पेशेंट को बेरियम निगलने के लिए कहा जाता है। बेरियम निगलते टाइम रेडियोलॉजिस्ट फ्लोरोस्कोपी स्क्रीन में देखते हैं। फिर एक स्पॉट फिल्म लेते हैं। बेरियम म्यूकोसा के ऊपर एक पतली लेयर बना लेता है, जिससे एबनॉर्मलिटीज़ का पता लगाया जाता है। फिर बेरियम निगलते time AP right posterior oblique व लेफ्ट पोस्टेरियर ऑब्लिक फिल्म लेते हैं। अब बात करते हैं डबल कॉन्ट्रास्ट स्टडी के बारे में। डबल कॉन्ट्रास्ट स्टडी के लिए पेशेंट को अपराइट पोजीशन लगानी चाहिए। फिर पेशेंट को हाइपोटोनिक एजेंट बुस्कोपान व ग्लूकोजन आईवी इंजेक्शन लगाते हैं। बुस्कोपान इंजेक्शन इसोफेगस को डिस्टेंस मतलब अच्छी तरह से चौड़ी लॉन्ग टाइम तक हो सके वह अच्छे से म्यूकोसल डिटेल का पता चल सके। इंजेक्शन लगाने के बाद गैस प्रोड्यूस पाउडर या इफरवेसेंट पाउडर बेरियम के साथ में 10 से 15 ml पेशेंट को माउथफुल करवाते हैं। बेरियम निगलते टाइम पेशेंट को डकार लेने से मना करते हैं। बेरियम निगलते टाइम रेडियोलॉजिस्ट फ्लोरोस्कोपी स्क्रीन में देखते हैं, फिर एक स्पॉट फिल्म लेते हैं। बेरियम निगलते टाइम ही एपी राइट पोस्टीरियर ऑब्लिक व लेफ्ट पोस्टीरियर ऑब्लिक फिल्म लेते हैं। अब बात करते हैं कॉम्प्लिकेशंस की, मतलब barium swallow करते टाइम क्या क्या कठिनाई या समस्या आती है। फर्स्ट है एस्पिरेशन। कई बार barium swallow करते टाइम बेरियम रेस्पिरेटरी सिस्टम में चला जाता है, जिससे कई समस्याएं आती है। सेकंड है बेरियम लीकेज होकर अनसस्पेक्टेड परफोरेशन हो सकता है। अब बात करते हैं barium swallow करने के बाद क्या क्या पेशेंट केयर करनी चाहिए। फर्स्ट है वाटर या टिश्यू पेपर से माउथ को क्लीन करना चाहिए। सेकंड है पेशेंट को सलाह देनी चाहिए कि वह ज़्यादा से ज़्यादा पानी पिए। थर्ड है पेशेंट को इन्फॉर्म करना चाहिए कि उसका मल टू डेज तक वाइट आएगा।
सो फ्रेंड्स, आज का हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर व सब्सक्राइब ज़रूर करें व इसके बेल आइकन पर क्लिक करें, जिससे आने वाले मेरे नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा।